हेलो फ्रेंड्स, मैं अर्चना सिंह आपका एक बार फिर से UPSC uppcs mains के जनरल स्टडी पेपर नंबर 2 में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। तो हम लोग कर रहे हैं general study mains paper number 2, जिसमें हम लोगों ने टॉपिक नंबर 1 लिया था भारतीय संविधान। इसमें काफ़ी हद तक सिलेबस हमने कंप्लीट कर लिया था। अब इसका एक से दो क्लासेज और आएंगी तो पहला पॉइंट हमारा यहाँ कवर हो जाएगा। इसके बाद मैं इसकी PDF आपको अपने success manch पेज और अपने success manch का टेलीग्राम चैनल दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां जाके उसे ज्वाइन कर सकते हैं। आप उसे ज्वाइन कीजिए और फेसबुक को भी ज्वाइन कीजिए इसके success manch के, और वहां पे आपको PDF एक साथ कंपाइलेशन में मिल जाएगी। तो PDF के लिए आप लोग बिल्कुल परेशान न हो, और जो उसका ज्वाइन नहीं हो पा रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट कर दें, मैं आपको डायरेक्ट लिंक भेज दूँगी, आप वहाँ से उसे ज्वाइन कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और इससे पहले जो व्यूवर्स नए हैं वो पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मेरे चैनल पे आ रही हैं और ऐसे ही आती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं जनरल स्टडी पेपर नंबर 2। तो लास्ट टाइम हमने देखा था, जो दो क्लासेस हो चुकी हैं उसमें ऐतिहासिक आधार कर लिया था, विकास कर लिए थे भारतीय संविधान के, विशेषताएं कर ली थी और आधारभूत संरचना कर ली थी। संविधान के आधारभूत संरचना, आधारभूत प्रावधानों के विकास में उच्चतम न्यायालय की भूमिका, ये हमने टॉपिक कर लिया था। अब हमारा मेन टॉपिक रह गया था संशोधन और महत्वपूर्ण प्रावधान। तो संशोधन, जब तक हम महत्वपूर्ण प्रावधान के बारे में नहीं समझेंगे कि हमारे संविधान में क्या क्या महत्वपूर्ण प्रावधान है, उसके बाद ही तो हम संशोधन के बारे में समझेंगे कि उन महत्वपूर्ण प्रावधानों में क्या क्या संशोधन हुए हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि हमारे संविधान में कितने अनुच्छेद हैं, कितने भाग हैं, कितनी अनुसूचियां हैं, ये सारे के सारे हमें यहाँ पे स्टडी करना पड़ेगा। प्लस इसके साथ ही हम संविधान का जो मेन टॉपिक है हमारी प्रस्तावना, जिसके ऊपर क्वेश्चन हमेशा आ सकता है कि प्रस्तावना की विशेषता बताइए, कि हमारे संविधान में प्रस्तावना की आवश्यकता क्यों थी, इस टाइप से। तो इसको भी हमें यहाँ पे डिटेल में करना पड़ेगा। यहाँ टॉपिक छोटा सा लग रहा है, बट जितना हमारा जो संविधान है उसको हमें लेके पूरा यहाँ प्रॉपर कवर करना पड़ेगा कि एक भी क्वेश्चन हम लोगों से छूटे ना यहाँ पर। तो अभी आज के एक लेक्चर में हम लोग देखेंगे महत्वपूर्ण प्रावधान क्या क्या हैं, और फिर एक लेक्चर और लगेगा जिसमें मैं इसका समअप पूरा अच्छे से करवा दूंगी ताकि ये पूरा पूरा टॉपिक आपका क्लियर हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो वर्तमान समय में जो भारत में 448 अनुच्छेद हैं, 448 का मतलब है कि 395 तो थे ऑलरेडी पहले, अब इसमें क्या है A B C D करके ऐड कर दिया गया है, अभी भी 395 ही, बट इसमें जैसे कि आप कह सकते हो कि 21A add किया गया है, 51A add किया गया है। तो अब A B C D add करेंगे तो ये संख्या तो बढ़ जाएगी, बट कहेंगे उसे 95, 395 ही होंगे वो। उसको हम लोग इस काउंटिंग से ABCD counting से ऐड करने के बाद ही 448 यहाँ बताया गया है। इस समय जो है वो 25 भाग हैं, 12 अनुसूचियां हैं, ये आप याद रखेंगे। जबकि जब मूल संविधान बना था तो उस समय 395 अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूचियां थीं। भारत का संविधान 29 नवंबर 1949 को बनकर तैयार हो गया था और 26 जनवरी 1950 से पूरे देश में यह लागू किया गया था। और कुछ अनुच्छेद ऐसे थे जो 29 नवंबर को ही लागू कर दिए गए थे, जिसके बारे में मैंने लास्ट क्लास में आप लोगों को बता दिया था। तो चलिए आगे देखते हैं। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि बहुत ही इंपॉर्टेंट जो अनुच्छेद है, क्योंकि अगर हम 395 पूरा टोटल करने बैठे हैं तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। बट हाँ, बहुत सारे ऐसे अनुच्छेद हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी प्लस मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है महत्वपूर्ण अनुच्छेदों के बारे में, तो यहाँ आपको बताना पड़ेगा। तो हम एक बार गो थ्रू कर लेते हैं कि कौन कौन से अनुच्छेद हैं, ताकि आगे की क्लासेस करना हमारे लिए ईजी हो जाए। तो सबसे पहले बात करूँगी यहाँ पर अनुच्छेद 1 में क्या दिया है, मैं आपको ओरल बता देती हूँ। अनुच्छेद 1 में दिया हुआ भारत एक राज्यों का संघ है, भारत के बारे में यहाँ अनुच्छेद 1 में बताया गया है। तो अनुच्छेद 2 के बारे में देखते हैं। तो संसद को नए राज्य स्थापित करने और उन्हें स्वीकार करने की अनुमति अनुच्छेद 2 ही देता है। अनुच्छेद 3 में नए राज्यों की संरचना, बदलाव या नामकरण की अनुमति यहाँ दी जाती है। अनुच्छेद 5 से जो 11 है, इसमें नागरिकता के संबंधित अधिकार दिए गए हैं और इसमें समय समय पर संशोधन भी किया गया है। अब एक संशोधन का आपने टॉपिक आगे देखा होगा, तो वो हम यहाँ नागरिकता संशोधन अधिनियम जो अभी लागू हुआ था उसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पर ये उसी समय के हैं जब पहली बार संविधान बना था, जो लोग पाकिस्तान से भारत आए थे और जो भारत से पाकिस्तान गए थे। भारत में रहने वाले नागरिकों के साथ विदेशी नागरिकता हासिल करने के लिए भारतीय नागरिकता त्यागने और नागरिकता के अधिकारों को जारी रखने से जुड़ी जानकारियां हैं। मतलब इसमें यह दिया गया है कि हम भारतीय नागरिकता कैसे प्राप्त कर सकते हैं, विदेशी नागरिकता क्या साथ में रहते रहते भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, इस सब के बारे में जानकारी अनुच्छेद 5 से 11 के बीच में दी गई है। चलिए नेक्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक। अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों के बारे में यहाँ चर्चा की गई है और इस पे अलग से क्वेश्चन आ जाता है कि नागरिकों के मौलिक अधिकारों को विस्तार पूर्वक समझाइए। तो यहाँ अनुच्छेद 12 से 35 का आपको डिस्कशन करना पड़ेगा और मैं यहाँ पे आपको टोटल यहाँ बता देती हूँ कि नॉर्मली इन अनुच्छेदों के अंतर्गत क्या है, क्योंकि यहाँ एक एक अनुच्छेद जो मौलिक अधिकार का है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अनुच्छेद 14 और 15 में कहा गया है कि समानता का अधिकार, जैसे कि धर्म, जाति, नस्ल, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को यहाँ रोकना। अनुच्छेद 16 में कहा गया है सार्वजनिक क्षेत्र में रोजगार के लिए समानता का अधिकार। अनुच्छेद 17 है अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद 18 है उपाधियों का। उपाधियों से मतलब यहाँ है कि कोई भी राज्य सरकार अपनी मर्जी से बिना राष्ट्रपति की अनुमति के या संसद की अनुमति के कोई भी उपाधि किसी को भी नहीं दे सकती है।
नेक्स्ट अनुच्छेद 19 है स्वतंत्रता का अधिकार, नागरिकों को बोलने और अभिव्यक्ति करने का अधिकार, बिना हथियारों के और शांतिपूर्वक जमा होने का अधिकार, एसोसिएशन या यूनियन बनाने का अधिकार, भारत के किसी भी हिस्से में बिना रोक टोक घूमने का अधिकार, भारत के किसी भी हिस्से में रहने या बसने का अधिकार, किसी भी व्यापार, कारोबार और पेशे का अपनाने का अधिकार। तो अनुच्छेद जो 19 है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है मौलिक अधिकारों की दृष्टि से, और अनुच्छेद 19 के अंदर ही प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार भी दिया गया है, अभिव्यक्ति करने का अधिकार दिया गया है, जमा होने का अधिकार दिया गया, हड़ताल करने का अधिकार दिया गया है, बट कानून के अंदर रहकर ये सब अधिकार दिए गए हैं। तो अनुच्छेद जो 19 है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है मौलिक अधिकारों के अंतर्गत। नेक्स्ट हम बात करेंगे अनुच्छेद 21, जीवन और व्यक्तिगत आज़ादी का अधिकार, ये भी आज़ादी का संरक्षण, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 21A शिक्षा का अधिकार, अब इसे बाद में जोड़ा गया है, जैसे कि अभी मैंने बात की थी। तो आर्टिकल अनुच्छेद जो है वो 295 ही है, बट ABCD करके जो जोड़े गए हैं इससे वो 448 ही हो गए हैं। तो इसमें 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद 23 और 24 है, 23 है शोषण के खिलाफ अधिकार और 24 है मानव तस्करी और बंदिया मजदूरी या जबरदस्ती मजदूरी कराने पर प्रतिबंध। और 25 से 28 तक है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, जैसे नागरिकों के किसी भी धर्म को अपनाने और प्रचार करने का अधिकार है। यहाँ मैं ऑब्वियसली शॉर्ट में बता रही हूँ क्योंकि अनुच्छेद तो आपने कई बार पढ़े होंगे, बट हमें अगर मेंस का सिलेबस कंप्लीट करना है तो एक बार हर एक चीज़ समअप करनी होगी यहाँ पर, इसीलिए। बाकी ये सब चीज़ें आप कई बार पढ़ चुके हैं क्योंकि प्री में इन्हीं से फैक्ट से ही क्वेश्चन आते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे अनुच्छेद 36 से 50 राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के बारे में, नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। तो नीति निर्देशक तत्वों में मानव कल्याण और सभी नागरिकों को समान न्याय, स्वास्थ्य और पोषण देने के लिए राज्य के दायित्वों का उल्लेख किया है। जब भी नीति निर्देशक तत्वों की बात आती है तो ऐसे तत्व इसमें शामिल किए जाते हैं जो राज्य को उनके नीतिपूर्ण पूर्ण दायित्वों को संपन्न करने के लिए निर्देशन का कार्य करते हैं। SC ST और अन्य कमजोर तबकों के कर्मचारियों के कल्याण, कृषि और पशुपालन को बढ़ाना और प्रोत्साहन, स्मारकों के संरक्षण और रखरखाव, वन और पर्यावरण की सुरक्षा, कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक करने और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा और प्रोत्साहन देना इसमें शामिल है। तो 36 से 50 के अंदर अगर ओवरऑल आपसे क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा, प्री में आता है ऐसा क्वेश्चन कि आर्टिकल 36 को 36 में क्या कहा गया है या आर्टिकल 40 में क्या कहा गया है। मेंस का क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि नीति निर्देशक तत्वों की विशेषताओं के बारे में बताइए या फिर राज्य के लिए नीति निर्देशक तत्व क्यों आवश्यक है। तो यहाँ पर आप ये सब पॉइंट यहाँ पर एक्सप्लेन करोगे।
चलिए आगे बात करें। 50A में नागरिकों के बुनियादी दायित्वों को विस्तार से समझाया गया, मतलब कि यहाँ 50A1A में यहाँ पे हमें मौलिक अधिकारों के बारे में बताया गया है। अभी वहाँ मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया। अधिकार हमने देख लिए थे अभी आर्टिकल 12 से 35 के बीच में। अब यहाँ मौलिक कर्तव्य, हमारे अगर हमें अधिकार मिलते हैं तो हमें कुछ कर्तव्य भी संपन्न करने होंगे, तो वो 51A जो कि बाद में जोड़ा गया है स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे, तो इसके बारे में डिटेल में आगे से देखा जाएगा। तो ये 51A में जोड़ा गया है। नेक्स्ट 52 भारत के राष्ट्रपति की बात करता है, 53 संघ की कार्यकारी शक्तियों की बात करता है, 54 राष्ट्रपति के चुनाव की बात करता है, 55 राष्ट्रपति का चुनाव का तरीका क्या होना चाहिए उसके बारे में बताता है, 56 राष्ट्रपति के कार्यकाल कार्यालय की अवधि के तय करता है, 61 जो है आर्टिकल वो है राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग चलाने की प्रक्रिया संपन्न कैसे होनी चाहिए उसके बारे में बताता है। अनुच्छेद 63 भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में बात करता है। अब यहाँ आप देखिए 52 से अब पूरा 62 तक यहाँ पे पूरा राष्ट्रपति के बारे में बात की गई है। अब 63 पे जैसे हम आए वहाँ उपराष्ट्रपति की बात यहाँ शुरू हो गई है। तो आर्टिकल कुछ इसी हिसाब से दिए गए हैं ताकि आप लाइन वाइज इसे याद रख सकें। आर्टिकल 64 उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना ये बताता है। 65 राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उनकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना या उनके कार्यों का निर्वहन करना ये बताता है। चलिए 72 की बात कर लेते हैं। तो राष्ट्रपति को किसी दोषी को की सजा को निलंबित करने, माफ करने या उनकी अवधि कम करने की शक्ति को बताता है। तो ये क्षमादान की शक्ति राष्ट्रपति को बताता है। 72 इंपॉर्टेंट हो जाता है। 79 संसद के गठन के बारे में बताता है, जिसमें राज्यसभा, राष्ट्रपति और लोकसभा तीनों आती हैं। 80 राज्य की सभा, जैसे कि अभी मैंने बात की, तो 80 जो है वो राज्य की सभा के बारे में बात करता है। इसके अंतर्गत आता है राज्यसभा की संरचना, जिसे ऊपरी सदन भी कहा जाता है। 81 बात करता है लोगों के सदन, मतलब कि लोकसभा के बारे में, लोगों का सदन लोकसभा, लोकसभा की संरचना जिसे निचला सदन कहा जाता है। और 83 बात करता है संसद के सदनों की अवधि कितनी होगी, ये बात करता है 83। 93 बात करेगा लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में। 100 आर्टिकल के अंदर दिया गया है सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति और कोरम के बारे में। 102 संसद के किसी भी सदन से किसी भी सदस्य की सदस्यता को अयोग्य घोषित करने के बारे में कहा गया है। 105 इस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदनों, उसके सदस्यों और समितियों के विशेषाधिकारों, शक्तियों की जानकारी यहाँ पर दी गई है। चलिए आगे बात करते हैं।
107 के बारे में। तो विधेयक को प्रस्तुत करने और उसे पारित करने की प्रक्रिया और प्रावधान 107 में दिए गए हैं। और आर्टिकल 109 में धन विधेयक या मनी बिल्स को पारित करने की प्रक्रिया स्पष्ट रूप से दी गई है। तो इसके अंतर्गत ये होता है कि लोकसभा में पारित होने के बाद जो मनी बिल होता है राज्यसभा में जाते हैं। हमेशा जो मनी बिल होता है वो लोकसभा में ही पारित होता है, मतलब सबसे पहले पेश किया जाता है। वहाँ से सुझावों और सिफारिशों और मंजूरी के बाद ये विधेयक लोकसभा में वापस लौटता है। अगर कोई सिफारिश दी जाती है तो अगर लोकसभा ना भी चाहे कि उस सिफारिश को माने तो भी वो बिल पारित हो जाता है। तो इसमें मेन जो धन विधेयक में पावर होती है वो हमेशा लोकसभा की ही होती है। चलिए 110 की बात करते हैं। आर्टिकल 110 धन विधेयक को परिभाषित किया गया है कि धन विधेयक क्या होता है। 112 है वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे सालाना बजट भी कहा जाता है, जो संसद के वित्त मंत्री पेश करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। 114 जो है वो विनियोग विधेयक के बारे में बात करता है। 123 है संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश जारी करने की राष्ट्रपति की शक्ति की जानकारी देता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये अध्यादेश जारी करने की शक्ति के बारे में बताता है। 124 भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर उच्चतम न्यायालय की स्थापना और उसके गठन के बारे में बात की गई है। 126 से 147 तक भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय की भूमिका और उसकी कार्यप्रणाली के बारे में यहाँ पर बात की गई है। नेक्स्ट है 148 से 151 तक, इसके दायरे में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है। मतलब 148 के अंतर्गत नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के बारे में बताया गया और उसके आगे जो आर्टिकल्स हैं उसमें उसकी भूमिका, जिम्मेदारियों के साथ अंकेक्षण रिपोर्ट देने की जानकारी आती है। मतलब जो भी वो जैसे कि वो लेखांकन करता है और वो जो भी कार्रवाई करता है उसके बारे में उसे एक रिपोर्ट सौंपनी होती है सरकार को, तो उसके बारे में इस आर्टिकल के अंदर बताया गया है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। अनुच्छेद 152 से 237 तक होता है, जो कि खंड 6 के अंतर्गत आता है, भाग 6 के अंतर्गत राज्यों के संबंध में उपबंध के बारे में बात करता है। तो इसके अंदर देख लेते हैं। तो 152 से 161 इसके तहत राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति, दायित्वों और कामकाज को विस्तार से यहाँ समझाया गया है। नेक्स्ट 163 की बात करें तो इसमें मंत्री परिषद की राज्यपाल को सहयोग और सलाह देने की भूमिका का उल्लेख है। 165 राज्यपाल द्वारा राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति की प्रक्रिया को विस्तार से बताया गया है। 170 की बात करें तो राज्य के विधानमंडलों की संरचना के बारे में यहाँ बताया गया है, क्योंकि राज्य में भी आपको भी पता है एक राज्यपाल होता है, एक राज्यसभा होती है, एक राज्य विधान परिषद होता है और विधानसभा होती है यहाँ पे, तो दोनों को मिला के विधानमंडल कहा जाता है। 171 की बात करते हैं तो इसमें राज्य के विधान परिषदों की संरचना की जानकारी दी गई है और 194 में विधान मंडलों के सदनों की तथा उसके सदस्यों और समितियों की शक्तियां विशेषाधिकार की जानकारी यहाँ पर दी गई है। चलिए आगे बात करें 214 से 237 के बीच में। तो यहाँ उच्च न्यायालय और उसके क्षेत्राधिकार, उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति, निचली अदालतों पर नियंत्रण को इन अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट 239 से 242 के इसमें केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है कि उसका शासन अधिकार कैसे चलाया जाएगा। नेक्स्ट है 143A से O तक। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये बाद में जोड़ा गया है, ये आप याद रखेंगे। जो भी आर्टिकल ए से शुरू होते हैं, ऐसे ये आर्टिकल हमारे मूल रूप से संविधान में नहीं थे, ये बाद में जोड़े गए हैं ये सारे। तो पंचायतों और ग्राम सभा की परिभाषा, संरचना और कामकाज की यहाँ जानकारी दी गई है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग अनुच्छेद 245 से 263 जो कि खंड 9 में आता है और उसमें संघ और राज्यों के संबंध के बारे में बात की गई है। तो अभी हम यहाँ पर महत्वपूर्ण आर्टिकल देख रहे हैं। अब यहाँ पे एक टॉपिक आपने सिलेबस में ज़रूर पढ़ा होगा, संघ और राज्य के संबंध, शायद पॉइंट नंबर 3 में आएगा ये टॉपिक। तो इसको हम इन आर्टिकल से अभी आप थोड़ा सा मेमोराइज यहाँ ज़रूर कर लें, ताकि जब हम वो वाले पॉइंट करें संघ और राज्य के संबंध, तब ये आर्टिकल वहाँ पे काम आएंगे। और आर्टिकल मैं बताऊँ, मेंस में अगर आप आर्टिकल का नाम लिखते हैं 246 या 249 तो आपको मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे अच्छे। बट अगर नहीं भी लिखते हैं तो आपको ओवरऑल पता होना चाहिए कि इस भाग में या इन अनुच्छेदों में क्या कहा गया है, तो आपको यहाँ समझने की पावर ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। तो अभी तो मैं सिर्फ इसे बता रही हूँ जो लिखा हुआ है। हाँ, जब हम डिटेल में संबंध करेंगे या आगे जो भी चीज़ें करेंगे तो मैं डिटेल में एक एक पॉइंट की आप कैसे आंसर राइटिंग कर सकते हैं सब यहाँ समझाऊंगी इवेल्युएशन के साथ। तो चलिए आगे देखें, 245 के बारे में बात करते हैं। तो संसद और राज्यों के विधानमंडलों की ओर से बनाए गए कानूनों का विस्तार पूर्वक चर्चा यहाँ पर की गई है। 257 में संसद और राज्यों के विधानमंडलों द्वारा कानून का विस्तार पूर्वक यहाँ पे पूरी चर्चा की गई है। और 246 में सामान और सेवा के संबंध में कानून बनाने के लिए राज्य विधानसभा और संसद की शक्ति के बारे में बताया गया है। 249 राज्य सूची में विषय के संबंध में राष्ट्रीय हितों में विधि बनाने की संसद की शक्ति यदि राज्यसभा द्वारा 2/3 बहुमत से एक प्रस्ताव के साथ पारित यहाँ पर कर दिया जाए तो इसके बारे में बात कही गई है। और 250 में आपात की स्थिति में जीएसटी के लिए कानून बनाने के लिए संसद के पास शक्ति होनी चाहिए, मतलब कि आपातकालीन स्थिति में जीएसटी के क्षेत्र में संसद कानून यहाँ बना सकती है। 257 में कुछ दशाओं में राज्यों पर संघ का नियंत्रण के बारे में बताया गया है। तो ये सब हम आगे के टॉपिक में देखेंगे कि ऐसी कौन कौन सी दशाएं होती हैं जिसमें संघ राज्य पर नियंत्रण कर सकता है। चलिए नेक्स्ट अनुच्छेद 268 जो कि संशोधित है अब इस समय, तो ये संशोधन भी हम प्रॉपर आगे के लेक्चर में देखेंगे। औषधि और शौचालय की सामग्री पर उत्पाद शुल्क राज्य सूची में शामिल किया जाएगा और इस पर जीएसटी कम लगेगा। अनुच्छेद 269A ये जीएसटी के तहत अंतर्राज्यीय व्यापार से संबंधित प्रावधान, यह कर का संग्रह और संघ और राज्य के बीच कर के आवंटन के प्रावधानों से संबंधित है। अनुच्छेद 279A ये अधिनियम के लागू होने के 60 दिन के भीतर राष्ट्रपति द्वारा जीएसटी परिषद के संविधान से संबंधित है। नेक्स्ट 224 से 324 से 329 तक में चुनावों से जुड़ी कार्यप्रणाली को विस्तार से समझाया गया है। मतलब कि 324 में चुनाव आयोग के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। नेक्स्ट बात करेंगे अनुच्छेद 330 से 342 के दायरे में SC, ST, OBC अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान यहाँ शामिल किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अनुच्छेद 343 से 351 के दायरे में संघ और राज्य की राजभाषा, उच्चतम और उच्च न्यायालय की भाषा, हिंदी भाषा के विकास के बारे में बात की गई है। अनुच्छेद 352 में आपातकाल की उद्घोषणा, इसके दायरे में वे प्रावधान आते हैं जिनके तहत आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। 356 इसके तहत राज्यों में संवैधानिक व्यवस्था नाकाम होने की स्थिति में उठाए जाने वाले कदमों की चर्चा की गई है। मतलब कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि राष्ट्रपति शासन अगर किसी राज्य में लागू हुआ है तो वो अनुच्छेद 356 के तहत ही लागू होगा। 360 के तहत राष्ट्रपति के पास अधिकार है कि वित्तीय आपातकाल घोषित कर सकता है। अनुच्छेद 368 के तहत राज्य सूची के कुछ मामलों के संबंध में कानून बनाने के लिए संसद को सत्ता प्रदान करता है, जैसे कि अगर वह समवर्ती सूची के तहत महत्वपूर्ण हो तो। अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है, जो कि अब हटा लिया गया है। तो ये थोड़ा पुराना आर्टिकल है, तो इसको अब यहाँ पर समाप्त कर दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं, तो ये इम्पॉर्टेंट है, ये राज्यों के लिए इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि 371 में महाराष्ट्र गुजरात के संबंध में विशेष प्रावधान है, 371 क नागालैंड के संबंध में है, 371 ख असम, तो आप यहाँ याद रखोगे। 371 ग मणिपुर, 371 घ आंध्र प्रदेश, 371 च आंध्र प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना से संबंधित है, 371 छ सिक्किम राज्य के संबंध में विशेष प्रावधान है, 371 ज मिजोरम राज्य से संबंध में विशेष प्रावधान दिए गए हैं और 371 झ अरुणाचल प्रदेश से संबंध में विशेष प्रावधान है। और 371 व की बात करेंगे तो गोवा के संबंध में विशेष प्रावधान है और राज्य की विधानसभा में 30 से कम सदस्य यहाँ नहीं होने चाहिए, तो ये चीज़ आप यहाँ ध्यान रखेंगे।
चलिए नेक्स्ट बात करेंगे अनुच्छेद 372 के तहत मौजूदा कानून का बना रहना और उनके अनुकूल तब तक लागू रहेगा जब तक कि बदले और निरस्त और संशोधित ना हो। मतलब कि ये बताता है कि जितने भी कानून बनाए गए हैं वो एज it is रहेंगे जब तक उन्हें संशोधित ना किया जाए, बदला ना जाए या उन्हें हटा ना दिया जाए। जैसे कि 370 हट चुका है तो इसी टाइप से इसके अंदर ये बात कही गई है। 372A के बारे में कहा गया है कि निरस्त संशोधन के माध्यम से कानूनों का अनुकूलन और संशोधित करने के लिए राष्ट्रपति की शक्तियों को शामिल यहाँ किया गया है। अनुच्छेद 373 यहाँ कुछ मामलों में प्रतिबंधित रुकावटों में व्यक्तियों के संबंध में आदेश देने के लिए राष्ट्रपति की शक्ति यहाँ से संबंधित बात की गई है। अनुच्छेद 374 इसमें संघीय न्यायालय के न्यायाधीशों और संघीय न्यायालय में या परिषद महामहिम के संबंध लंबित कार्रवाई के संबंध में प्रावधान शामिल है। तो ये बात के आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, 370 तक के आर्टिकल आप लोग कर लो, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे दिया हुआ 375 के तहत न्यायालय प्राधिकारियों और अधिकारियों से संबंधित है जो संविधान के प्रावधानों के अधीन कार्य करना जारी रखेंगे। नेक्स्ट अनुच्छेद 376 उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के संबंध में यहाँ प्रावधान दिए गए हैं। 377 में भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक से संबंधित प्रावधान है और 378 में लोक सेवा आयोग से संबंधित यहाँ प्रावधान दिए गए हैं। तो चलिए बात करते हैं आगे। अब भारत की संविधान की अनुसूचियों की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ बताया मैंने कि 12 अनुसूचियाँ हैं, तो आप ध्यान रखेंगे इसे अनुसूचियों में। तो प्रथम अनुसूची में दिया गया है राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। दूसरी अनुसूची में राष्ट्रपति, राज्य के राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति तथा उपसभापति, उच्चतम तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश एवं भारत के महानियंत्रक महालेखा परीक्षक के संबंध में उपबंध दिए गए हैं। अगर तीसरी अनुसूची की यहाँ बात करें तो यहाँ सबके जो ऊपर जितने नाम दिए गए हैं उनके शपथ और प्रतिज्ञान के प्रारूप यहाँ पर दिया गया है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों के आवंटन के बारे में बताया गया है। तो पांचवी अनुसूची की बात करें तो यहाँ अनुसूचित क्षेत्रों, अनुसूचित जातियों, जनजातियों, जातियों नहीं आएगा सॉरी, अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपबंध दिया गया है पांचवी अनुसूची में। चलिए आगे देखते हैं। छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में बताया गया है। सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में कहा गया है। आठवीं अनुसूची मान्यता प्राप्त भाषाओं की सूची है।
9वीं अनुसूची में विशिष्ट अधिनियमों और विनियमों के सत्यापन के प्रावधान दिए गए हैं। 10वीं अनुसूची में दल परिवर्तन पर निहितता के बारे में उपबंध है और ये बाद में जोड़ी गई है 10वीं अनुसूची दल बदल कानून के ऊपर। 11वीं अनुसूची पंचायतों के अधिकारों, प्राधिकारों और दायित्व, मतलब कि आपको पता है कि पहले से 8 अनुसूचियां थी, 9, 10, 11, 12 ये चारों बाद में जोड़ी गई हैं। 12वीं अनुसूची है नगरपालिकाओं के अधिकार, प्राधिकार और दायित्व के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट अनुसूचियां हो जाती है, इसको एज it is आपको लर्न करना पड़ेगा। और अगर जैसे जैसे सिलेबस बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हम इन्हीं संविधान की इन्हीं अनुसूचियां, अनुच्छेदों और भाग के बारे में चर्चा करते हुए आगे अपने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो संविधान के भाग के बारे में अगर हम देखें तो भारतीय संविधान को 22 भागों में विभाजित किया गया है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले भाग ए, तो यहाँ मैं नॉर्मल आप देख सकते हो मैंने टेबल बना के दी है, तो आप इसे रीड कर लो, क्योंकि अगर मैं रीड करूँगी तो लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसमें बहुत कुछ नहीं है और प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इसे कई बार पढ़ा हुआ होगा। तो सिर्फ मैंने एक गो थ्रू करने के लिए पूरा आज का चैप्टर बताया है, लेसन क्लास ली है कि आप लोगों को कैसे कैसे भाग करने हैं, कैसे अनुच्छेद करने हैं, कैसे अनुसूचियां करनी है। अगर ये तीनों आपको ऑलमोस्ट लर्न हो जाता है तो आगे का जो आपका सिलेबस है उसको करने आपको इजी हो जाएगा। विद एग्जाम्पल आप एग्जामिनर के सामने अपना आंसर प्रेजेंट कर सकते हो। तो ये पूरा जो हमारा अनुच्छेद अनुसूचियाँ हैं और ये सारे भाग हैं, ये मैंने आपको दिए हुए हैं, तो आप एज it is इसको जैसे ये दिया हुआ वैसे आप इसे लर्न कर लो, रीड कर लो, जैसे भी आप इसे कर सकते हो करो, क्योंकि इन्हीं से रिलेटेड आगे मैं फिर आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी। अब नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि भारत की प्रस्तावना से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, प्लस महत्वपूर्ण संशोधन जो जो हुए हैं उनसे रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और नेक्स्ट क्लास में syllabus complete, sorry point number 1 complete हो जाएगा। सिलेबस तो अभी बहुत टाइम लगेगा, पॉइंट नंबर 1 यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। और मैं कोशिश कर रही हूँ लंबे लेक्चर लेके आपका सिलेबस जल्द से जल्द कंप्लीट करवा दूँ यहाँ पर। तो आज के लिए बस इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दें, क्योंकि आपके कमेंट मेरे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और हर कमेंट का मैं वहाँ जवाब देती हूँ, आप लोगों को पता ही होगा। तो thank you, thanks for watching success manch.